हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel PY Solutions में। आज की वीडियो में हम सीखेंगे और जानेंगे कि whiteboard का इस्तेमाल कैसे करना है एंड्रॉयड में। ये whiteboard के नाम से भी हो सकता है ये सॉफ्टवेयर, या आपके नोट के भी नाम से हो सकता है। तो फ़िलहाल ये हमारा ख़त्म हो गया। अभी नेक्स्ट बढ़ते हैं हम, जो ये इतने सारे टॉपिक्स हैं इसमें आते हैं। पहला है पेज ऐड करने का, उसमें से मैं पेज ऐड कर रहा हूँ तो आप देख ही रहे हैं। तो ये है हमारा पेज ऐड करने का ऑप्शन, जिससे आप पेज को ऐड कर सकते हैं मोर देन मोर पेजेस। ये है हमारा प्रीवियस करने के लिए, पेज बैक आने के लिए जस्ट लाइक, और ये है पेज को नेक्स्ट करने के लिए पेज फॉरवर्ड, और ये है पेज बैकवर्ड। फिर यहाँ पे पेज नंबर दिखा रहा है फाइव बाई सिक्स। अगर हम इस पर क्लिक करेंगे तो पेज का नेविगेशन शो हो जाएगा हमारा। यहाँ जो भी है पाँच छः पेजेस यहाँ शो रहे हैं, हमको यहाँ से जहाँ भी जाना हो हम वहाँ पे डायरेक्टली स्विच कर सकते हैं। तो ये इतना सारा ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट हम आते हैं जो हमारे ऑप्शंस हैं <clears throat> इस वाले में। तो ये चार ऑप्शंस में थे, हम देखते हैं पहला ऑप्शन लिस्ट का। लिस्ट में क्या होता है कि रिसेंट में हमने जो भी काम किया है इस पर आपने जो भी पढ़ाए थे, जो भी आपने काम किए थे, उसका लिस्ट पूरा यहाँ पे आ जाएगा। उस पेज का, प्रत्येक पेज का आप वहाँ से स्विच कर सकते हैं किसी अदर पेज पर जहाँ आप पहले काम किए थे दिन में, या पहले कभी भी काम किए थे, आप वहाँ स्विच कर सकते हैं इसके थ्रू। जैसे हम अभी दिखाते हैं एक दूसरे पे स्विच करके, ये हमारा एक पेज था, हमने इस पर थोड़ा काम किया था तो दिखा रहा है। फिर हम इस पर अपने वापस जाना चाहते हैं अपने पेज पर, तो हम यहाँ आ सकते हैं। तो लिस्ट से आप वो कर सकते हैं। शेयर में, शेयर में ये है आपका शेयर ऑप्शन से ये है कि आप शेयर पे क्लिक करेंगे तो जितने पेज अभी हमने पढ़ाए हैं, ये छः पेज पढ़ाए हैं, तो छः पेज का ये क्यूआर कोड दे देगा। जैसे आप इस शेयर पे क्लिक करते हैं तो अभी ये छः पेज का क्यूआर कोड जनरेट कर रहा है। मैं आपको अपने मोबाइल से इसका क्यूआर कोड स्कैन करके भी दिखा देता हूँ। तो चलिए अभी क्यूआर कोड जनरेट हो गया है। आपके मोबाइल में कोई भी क्यूआर कोड स्कैनर होना चाहिए, कोई ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं आप प्ले स्टोर से, या आपके मोबाइल में पहले से कोई भी क्यूआर कोड स्कैनर होगा। आजकल मोबाइल में डिफ़ॉल्ट आता है, तो आप वहाँ से क्यूआर कोड, ये क्यूआर कोड स्कैन कर सकते हैं। जैसे मैं अभी कर रहा हूँ स्कैन इसको, अभी मोबाइल बिल्कुल सामने है, जस्ट यहाँ से ही हमारा छः पेज का आपका डाटा यहाँ एक्सेस हो जाएगा।
ये हमारे सारे के सारे डाटा यहाँ एक्सेस होगा। अभी मैं चाहूँ तो यहाँ से कहीं भी एज ए पीडीएफ भेज सकता हूँ। तो ये है शेयर ऑप्शन से हम कर सकते हैं ये चीज़ें, या हम इस स्क्रीनशॉट का, ये हम अपने क्यूआर कोड का फ़ोटो भी भेज सकते हैं बच्चों को, जहाँ पे वो स्कैन करके अपना ये डाटा एक्सेस कर पाएंगे। नेक्स्ट ऑप्शन है एग्जिट होने के लिए, इस पर क्लिक करेंगे तो हम इस बोर्ड से एग्जिट हो जाएंगे। तो फिलहाल इसको रहने देते हैं। मेनू ऑप्शन में क्या-क्या चीज़ें हैं वो देख लेते हैं। <clears throat> इसमें है न्यू ऑप्शन, जो अभी हम ये फाइल खोले हुए छः पेज का, ये हट जाएगा, हमारा दूसरा नया फाइल आ जाएगा न्यू ऑप्शन के थ्रू। दूसरा है open, open save, save as. तो पहले हम अपने फाइल को सेव कर लेते हैं, जस्ट लाइक पहले हम अभी सेव करेंगे तो सेव हो गया हमारा फाइल, यहाँ दिखा रहा है। नेक्स्ट है हमारे पास इंपोर्ट या एक्सपोर्ट। तो अभी हम एक्सपोर्ट करते हैं, जो हमने छः पेज पढ़ाया है, हम इसको अगर पीडीएफ में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, ये मैक्सिमम क्वेश्चन रहता है टीचर्स लोगों का कि हमको ये जो हमने पढ़ाया है हमको इसको पीडीएफ में लेना है, एक्सपोर्ट करना है। तो आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे चार फॉर्मेट दिए हुए हैं, I M G, P D F, S V G, I W B. तो ये दोनों एस वी जी बोर्ड के ही फाइल्स नेम है, किसी अदर बोर्ड में I W B काम करते हैं तो वहाँ पे आप एक्सेस कर पाएंगे। लेकिन अभी हमको पी डी एफ में चाहिए तो हम पी डी एफ पे क्लिक कर लेंगे। और हमेशा ध्यान रखिए कि अगर आपको पढ़ाए हुए कंटेंट को पीडीएफ बनाना है तो आप जाएंगे एक्सपोर्ट में, और अगर हमको पीडीएफ बना के हमने रखा हुआ है क्वेश्चंस या जो भी कंटेंट, तो उसको एक्सेस करना है तब हम जाएंगे इंपोर्ट में। फिलहाल हमको सेव करना है अपने पढ़ाए हुए छः पेज को, तो हम पीडीएफ पे क्लिक करेंगे, एक्सपोर्ट पे क्लिक करके पीडीएफ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे इसका अपना स्टोरेज ये शो कर रहा है, शो कर रहा है, खुला हुआ है। एक यूएसबी हमने लगाया हुआ है पेन ड्राइव, तो वहाँ आ रहा है। तो मुझे जहाँ सेव करना होगा इसके इंटरनल स्टोरेज में या यूएसबी में, तो हम सेव कर पाएंगे। अभी हम यहाँ पे हम इसको इंपोर्ट करेंगे, हमने यूएसबी चूज कर लिया है। अब हम ओके करते हैं, फाइल का नाम हम डालते हैं फर्स्ट फाइल, ओके कर देंगे। और ये छः पेज हमारा पीडीएफ ग्रुप में हमारे पेन ड्राइव में एक्सपोर्ट हो गया। और अभी हमको ये शो कर रहा है कि मुझे वो फाइल ओपन करना है या नहीं, तो मुझे अभी ओपन वो नहीं करना है, हम उसको कैंसिल कर देते हैं। नेक्स्ट हम आते हैं मेनू में, ये हमारा एक्सपोर्ट ऑप्शन था। दूसरा, एक्सपोर्ट के थ्रू हम अपने पढ़ाए हुए फाइल्स को हम भेज पा रहे हैं अपने पेन ड्राइव या कहीं भी।
तो पेन ड्राइव में इसके स्टोरेज में भेज सकते हैं। ये हो गया। इंपोर्ट एक्सपोर्ट में आप फाइल को कन्वर्ट कर पाते हैं। सेव और सेव है जब करते हैं तो आपका फाइल रॉ फाइल में होता है, जहाँ पे आप फिर इसी बोर्ड पे खोल करके उस पर एडिटिंग वगैरह कर पाएंगे। नेक्स्ट हम समझते हैं इंपोर्ट में क्या है कि जैसे एक्सपोर्ट से आप अपने फाइल को भेज रहे हैं, सेव कर रहे हैं पेन ड्राइव या कहीं भी, हम वैसे ही वहाँ से अपने बनाए हुए पीडीएफ वगैरह को जो अपने कंटेंट टाइप किया है पीडीएफ में, वो हम यहाँ पे लेके आ सकते हैं अपने बोर्ड पर। जैसे हमको कोई कंटेंट बना के पढ़ाना है, पीडीएफ का कंटेंट है, <clears throat> उसको हम इस पर लेके आ सकते हैं या हम वहाँ पर भी पढ़ा सकते हैं। तो अब हम ये देखते हैं कि हम अपने पीडीएफ पर या बनाए हुए कंटेंट पे कैसे पढ़ाएंगे। तीन चार तरीके हैं उसको पढ़ाने के लिए। हम वन बाय वन सबको कवर कर रहे हैं, अभी वन बाय वन सबको देख लेंगे। <clears throat> तो आते हैं अभी हम होम पे। होम में आने के बाद हम आते हैं फाइंडर में। फाइंडर में हमारे पास अपने डाउनलोड में भी कुछ हमने फाइल बना रखा है पीडीएफ वाला, या हमारे यूएसबी में कुछ पीडीएफ हमारे पास है, यहाँ से भी हम उसको एक्सेस कर पाएंगे, या हम चाहें तो अपने ब्राउज़र में जा करके ब्राउज़र में जा करके व्हाट्सएप वगैरह भी खोल करके यहाँ से भी अपना फाइल का हम एक्सेस कर सकते हैं। व्हाट्सएप, टेलीग्राम से हम अपने यहाँ पे हमने व्हाट्सएप वेब खोला है, आप चाहें तो व्हाट्सएप का ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, इसमें प्ले स्टोर होता है तो आप वहाँ से भी इंस्टॉल करके आप व्हाट्सएप, टेलीग्राम का इस्तेमाल कर पाएंगे अपने डाटा को सेंड और रिसीव करने के लिए। तो अभी हमारा एक्सेस हो रहा है व्हाट्सएप, बट अभी आपको हम दिखाते हैं हमारे पेन ड्राइव से। पेन ड्राइव में हमारा ये डाटा खुला हुआ है, जैसे हमने ये हिस्ट्री लिया है या कोई भी पीडीएफ हमारा, हमने एक हिस्ट्री पीडीएफ खोला, तो ये एक हमारा पीडीएफ है हिस्ट्री का। अगर हमको इस पर लिख के पढ़ाना है तो तरीका नंबर वन ये है कि आप उस फाइल को खोल लीजिए और आप ये जो कॉर्नर पे आइकॉन रहते हैं ट्रायंगल वाले, उस पर क्लिक कीजिए और पेन चूज कर लीजिए। पेन चूज में क्या है कि आप पेन वो जो ऑप्शन है उसको थोड़ा आप कहीं भी राइट कर सकते हैं, ब्राउज़र हो, पीडीएफ हो, कहीं भी। हमने कलर इसका चेंज किया, ब्लैक में थोड़ा मोटा कर लिया। अब हम इसको जहाँ चाहें वहाँ लिख सकते हैं, एनोटेशन कर सकते हैं। कलर जो हम यहाँ चूज करेंगे वो कलर यहाँ पे आएगा, हम यहाँ एनोटेशन कर सकते हैं। दूसरा, फिर हमको पीडीएफ ऊपर नीचे करना है तो हम सिलेक्शन टूल पे आ जाएंगे, चेंज पे क्लिक कर देंगे और हम ऊपर कर सकते हैं पीडीएफ। फिर हमको यहाँ लिखना है तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं। अब अगर हमको इस वाले पेज को सेव करना है अगर, तो हम यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देंगे, ये हमारा सेव हो गया, फाइंडर में चला गया स्क्रीनशॉट हो करके। ये एक तरीका है पीडीएफ पे पढ़ाने का। दूसरा तरीका ये है कि हम इस पीडीएफ को अपने बोर्ड पर ही इंपोर्ट कर लेंगे। जो whiteboard का हमारा बोर्ड था, हम यहाँ आते हैं, उसका शॉर्टकट आइकन यहाँ बना रहता है whiteboard का, हम यहाँ क्लिक कर देंगे, अपने whiteboard में हम आ जाएंगे। तो जो ये हमारा छः पेज था, हमने जो पढ़ाया था, हम इसको एग्जिट कर देते हैं, निकाल देते हैं, मेनू पे आते हैं, हम न्यू पेज ले लेते हैं, हमारा ये नया पेज आ गया। अभी हम आते हैं मेनू पे और हम इंपोर्ट करते हैं हमारे बनाए हुए पीडीएफ को, जो हमने कंटेंट के रूप में बना कर रखा है, हम उसको इंपोर्ट करते हैं यहाँ पे। तो इंपोर्ट में आ जाएंगे, फिर पीडीएफ पे क्लिक कर लेंगे। अब हम वो चूज करेंगे हमारा पीडीएफ कहाँ है, तो हमने रखा है यूएसबी में। चलिए यहाँ पे क्लिक कर लीजिए, ये फाइल है हमारा, कोई भी फाइल चूज कर लेंगे। जैसे हमने हिस्ट्री चूज कर लिया, ओके कर लिया, तो हिस्ट्री वाले फाइल्स हमारे आ रहे हैं। फाइल इंपोर्ट कर रहा है। तो आप ये हमने पीपीटी पर कंटेंट बनाया है और इसका डिज़ाइन आप चाहें तो कॉल करके पूछ सकते हैं हम कैसे डिज़ाइन हुआ है। सो ये पीपीटी हमारा खुल गया, पीडीएफ खुल गया। तो आप कोशिश करें कि मैक्सिमम कंटेंट आपका पीडीएफ हो। टाइप आप पीपीटी में करेंगे लेकिन वो कन्वर्ट आप पीडीएफ में कर लेंगे। अगर आपके पास एम एस ऑफिस दो हज़ार दस, तेरह, सोलह, उन्नीस या बाईस है तो आपका टाइपिंग किया हुआ कंटेंट पीपीटी पर पीडीएफ में कन्वर्ट हो जाता है। अगर आपके पास नहीं है वो एम एस ऑफिस तो आप मेरे से कॉल करके हम लोग से ले सकते हैं, हम लोग आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर देंगे वो चीज़ें। चलिए नेक्स्ट है, ये हमारा पेज वाइज क्वेश्चंस आ रहा है, फिर नेक्स्ट कर लेंगे। तो इस तरह से आप सॉल्व कर पाएंगे। यहाँ पे आपका क्वेश्चन रहेगा और आप यहाँ पे सॉल्यूशन जो भी देना हो आपको आप दे पाएंगे। ये हमारा हो गया पीडीएफ पढ़ाने के लिए। एक तरीका और होता है पीडीएफ में कि जो मैथ के टीचर्स होते हैं या जिनको मन है कि हम एक क्लास में आठ से नौ में बीस पेज, तीस पेज, पचास पेज, पचास क्वेश्चंस, बीस क्वेश्चंस, तीस क्वेश्चंस हम सॉल्व करवाते हैं, तो वो क्वेश्चन हमारा पेज वाइज रहे, बीस पेज पे बीस क्वेश्चन, पच्चीस पेज पे पच्चीस क्वेश्चंस पहले से हमारा रहे, और तब हम उसको पेज वाइज सॉल्व करें और एज ए पीडीएफ हम बच्चा लोग को भेज पाएँ। तो उसके लिए क्या करना है आपको कि आप पहले हम नया पेज ले लेते हैं, न्यू में आ लेते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन ये छूट रहा था हमारा मेनू में आकर के, जो बैकग्राउंड ऑप्शन हमारे यहाँ पे थीम का है, ये देख लेते हैं हम यहाँ पे। देखिए ये है बैकग्राउंड चेंज करने के लिए ऑप्शन। नेक्स्ट है हमारा बैकग्राउंड में ये सब है चूज करने के लिए, कलर वगैरह, बैकग्राउंड कलर जो आप चाहें ये चूज कर सकते हैं। और आप आ सकते हैं यहाँ पे, ये आपका इमेज कोई भी फोर ग्रेजुएशन में आपने बना कर रखा है, थंबनेल टाइप कुछ भी ऐसा इमेज बना कर रखा है यहाँ के लिए, पेज के लिए, तो आप यहाँ से ले सकते हैं। फिलहाल हम लोग एक बैकग्राउंड ले लेते हैं कोई भी, ओके कर लेते हैं। चलिए अभी हमको यहाँ पे अगर लाना है हमारे जो बनाए हुए पीडीएफ वगैरह हैं, क्वेश्चंस वाइज मैथ के या कोई भी सब्जेक्ट के आपके हो सकते हैं, पेज वाइज क्वेश्चन आपको सजाना है, तो मैं पांच पेज क्वेश्चन आपको सजा करके दिखा रहा हूँ। उसके लिए करना कि आपको whiteboard आप खोल लेंगे, आप आ जाएंगे अपने पीडीएफ पे, जिस पीडीएफ जो पीडीएफ आपने बनाया है यहाँ के लिए, तो ये आप खोल लीजिए। हमने एक ये पीडीएफ रखा है नंबर सिस्टम, एनसीईआरटी का जो बुक है नंबर सिस्टम क्लास टेन का, उसका हमने ले रखा है यहाँ पे। तो ये हमारा एक है एक्सरसाइज 1.2, सपोज हमने ये खोल लिया और इसमें जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं हमारे चार पांच क्वेश्चंस हैं, हम इसको अभी पेज वाइज लेके जाएंगे। कैसे, तो मैंने क्वेश्चन खोल लिया। एक ऑप्शन जो हमने बताया था कि आप यहीं पे सॉल्व कर सकते हैं, इसको पढ़ा सकते हैं लिख करके, ये कर लेंगे। बट इस क्वेश्चन को पेज वाइज मुझे लेकर जाना है तो हम यहाँ पे क्लिक कर लेंगे, क्रॉप ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे और पहला ऑप्शन, पहला क्वेश्चन हम सेलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्शन हो गया। करने के बाद आपको ये करना है कि जो यहाँ पे ऑप्शन है बोर्ड का सिंबल दिख रहा है, आप इस पर क्लिक कर लीजिए, whiteboard का सिंबल है। तो आपका ये क्वेश्चन हमारा हमारे पेज पे आ गया। हम इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, तो ये आप पे डिपेंड करता है। फिर हमने पेज प्लस किया, फिर हम आएंगे रिसेंट फाइल्स पे क्लिक करेंगे। रिसेंट फाइल में अपने पीडीएफ पे चल जाएंगे। हमने सबसे नीचे वाला ऑप्शन मोर ऑप्शन का जो है क्लिक करेंगे, क्रॉप पे क्लिक कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर दो काटना है अब तो क्वेश्चन नंबर दो पे आएंगे और हमने क्वेश्चन नंबर दो को पूरी तरह सेलेक्ट किया और हम इसको फिर से बोर्ड वाले ऑप्शन को चूज कर लेंगे। हमारा बोर्ड पे ये क्वेश्चन आ जाएगा इंपोर्ट होकर के। नेक्स्ट फिर प्लस करेंगे, फिर हम अपने रिसेंट फाइल्स पे आ जाएंगे और फिर से हम आ जाएंगे अपने पीडीएफ पर और मोर ऑप्शन पे क्लिक करके हम क्रॉप ऑप्शन चूज कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर तीन हम सेलेक्ट करेंगे और बोर्ड पे क्लिक करके क्वेश्चंस को हम अपने पेज पर लिखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन एक और ले लेते हैं। Recent file PDF question number चार हमारा कम दिख रहा है, हम इसको पूरा ऊपर लेके जाएंगे। पहले पूरा देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ तक है पूरा, तो हम सबसे नीचे वाला ऑप्शन मोर ऑप्शन है वो क्रॉप पे क्लिक करेंगे और हमारा चौथा नंबर क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्शन ये गलती नहीं होनी चाहिए कि सिलेक्शन हमारा कम हो जाए, कोई छूट जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर आप चाहें तो ज़्यादा ले सकते हैं, भले इस क्वेश्चन के एक्स्ट्रा में ये है आप ये ले सकते हैं, ज़्यादा हो जाए तो दिक्कत नहीं, कम नहीं होना चाहिए। हमने ज़्यादा सिलेक्शन कर लिया सपोज गलती से भी और हम इसको लेकर के आ गए हैं अपने whiteboard पे। तो अगर हम यहाँ पे लेके आ गए, सिलेक्शन हमारा थोड़ा ज़्यादा हो गया तो कोई बात नहीं, हम इसको क्रॉप ऑप्शन पे क्लिक करके हम इसको यहाँ से क्रॉप कर सकते हैं। तो एक्स्ट्रा पार्ट हमारा ख़त्म हो गया। तो ज़्यादा भले आ जाए लेकिन गलती से कम नहीं आना चाहिए। अभी देखिए हमको इसको छोटा करना है अगर, तो हम छोटा भी कर सकते हैं इसको। चलिए अभी हम आते हैं अपने पेज नेविगेशन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे सारे क्वेश्चंस हमारे शो हो रहे हैं। हम एक नंबर पे आ जाते हैं और हम पेन चूज कर लेते हैं। आंसर आपको जो देना हो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। नेक्स्ट पेज, फिर यहाँ पे आपको आंसर पूरा सॉल्व कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और फिर जैसे मैंने बोला कि आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं इसको एज ए पीडीएफ अपने पेन ड्राइव में, तो आप वहाँ पे एक्सपोर्ट कर लेंगे।
चलिए अभी ये हमारे बोर्ड का फंक्शन लगभग लगभग हो गया है। एक चीज़ और है इसमें, सेटिंग ऑप्शन नीचे में, थीम के नीचे आएंगे, सेटिंग पे क्लिक करेंगे। सेटिंग में क्या है कि जो मैंने पहले ही बताया था कि इरेजर को चूज करने का ऑप्शन, मल्टी फिंगर राइटिंग है, ये ऑप्शन ऑन रहता है हमेशा, ताकि आपको जो दो तीन फिंगर आप चलाएं तो वो काम करे। ऑटो ब्राइटनेस में क्या है, अगर आप इसको ऑन करेंगे तो बोर्ड के आप नज़दीक जाएंगे तो ब्राइटनेस कम हो जाता है, आगे आएंगे तो ज़्यादा होता है। ये ऑटो ब्राइटनेस में ये है। अब आता है custom tool bars. Custom tool bar क्या है कि आपके जो ये दिख रहे हैं mind map, sticky notes, grid, ruler, ऐसा कुछ है कि रूलर में क्या है कि मैथ वाले का काम होता है ज़्यादा, मैथ वाला नहीं है, इंग्लिश पढ़ाते हैं तो ज़्यादा उनको ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो आप यहाँ से उसको आप चाहें तो हाइड कर सकते हैं। जैसे मुझे माइंड मैप नहीं चाहिए तो इसमें मैंने अनटिक कर दिया, स्टिकी नोट नहीं चाहिए तो वो मैंने हटा दिया, ग्रिड नहीं चाहिए वो मैंने हटा दिया, रूलर नहीं चाहिए वो मैंने हटा दिया, टेबल नहीं चाहिए मैंने वो हटा दिया, शेप ठीक है रहने दीजिए। तो इतने सारे ऑप्शंस मुझे नहीं चाहिए तो मैंने हटा दिया। अब क्या है, अब वो ऑप्शन देखिए यहाँ पर नहीं है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं कि वो ऑप्शन ही हमारा ख़त्म हो गया, ऐसा नहीं है। वो ऑप्शन हमारे मोर वाले में आ गया, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो वो ऑप्शन हमारे ruler, table, mind map, sticky note, grid यहाँ दिखने लगा। तो इस तरह से आपको एरिया भी थोड़ा बढ़ जाता है, ये जल्दी जल्दी आप काम कर पाएंगे, छोटा रहेगा आपका, सिर्फ काम का हॉट टूल रहेगा। अगर आपका ओनली हॉट टूल रहता है तो आप उस पर काम थोड़ा फास्ट कर पाएंगे, जल्दी चूज कर पाएंगे। तो इस तरह से आप यहाँ से चाहें तो सेटिंग से आकर के जो आप ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते हैं टूल का उसको हाइड वगैरह कर सकते हैं यहाँ से आप चाहें तो। चलिए कुछ कंपलसरी जैसे सिलेक्शन, पेन, इरेजर, ये तीन जो ऑप्शन है ये हमेशा रहेंगे ही रहेंगे, वो नहीं हटने वाले हैं और लॉक होते हैं। फिलहाल ये हो गया। अब हम कुछ बताते हैं आपको यहाँ के बारे में। हालांकि ये अभी वीडियो तो दो पार्ट में हो जाएगा आपका, लेकिन चलिए एक पार्ट हम ये भी देख लेंगे नेक्स्ट टाइम में। अभी कुछ इसको थोड़ा सा ओवरव्यू कर देते हैं। पहला ऊपर से ऑप्शन है बैक आने के लिए, जैसे मोबाइल में होता है बैक बटन बैक आने के लिए। दूसरा है होम, मोबाइल में भी पिछला बटन होम का होता है, होम पे क्लिक करेंगे होम पे आ जाएंगे। नेक्स्ट है ये रिसेंट ऐप के लिए जो मोबाइल में होता है, रिसेंट पे क्लिक करेंगे तो हमारा रिसेंट ऐप ये आ जाएगा। हम यहाँ से क्लीन ऑल ख़त्म कर भी सकते हैं, जैसे मैसेज मोबाइल में भी होता है। हो गया। और ये दोनों ऑप्शन जो है ये whiteboard का है और ये आपका फाइंडर है जो माई फाइल्स मोबाइल में होता है, अपना फाइल गैलरी व्यू देखने के लिए, फाइल्स वगैरह देखने के लिए। तो ये शॉर्टकट यहाँ से जैसे हमने अभी ये whiteboard पे क्लिक किया तो whiteboard खुला हमारा। अगर हमको यहाँ से सीधा जाना है अपने फाइंडर पे तो हम फाइंडर पे क्लिक कर लेंगे, सीधा यहाँ फाइंडर पे आ गए और यहाँ से सीधा whiteboard पे स्विच कर सकते हैं। ये हमको होम पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट हमारा पे यहाँ ऐप्स गैलरी है, जहाँ पे आपके जितने इंस्टॉल ऐप होते हैं वो शो होते हैं। यहाँ से उसका एक्सेस आप कर पाएंगे, यहाँ से उसको अनइंस्टॉल भी आप कर पाएंगे।
ये पेन टूल है, आप कहीं भी हैं वहाँ पे ओरिएंटेशन कर पाएंगे पेन टूल की मदद से यहाँ पे। तो और नेक्स्ट है हमारा ब्राइटनेस वगैरह कम करने के लिए, यहाँ से साउंड ब्राइटनेस कम करने के लिए, स्विच करने के लिए एच डी एम आई वगैरह में, ओ पी एस वगैरह में स्विच करने के लिए ये होता है। एडवांस सेटिंग को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर अप करेंगे। तो पेन को दिखा देते हैं, जैसे हम अभी होम पे ही हैं, कहीं भी हैं, तो आपका ये पूरा काम करता है। पेन इसमें अब पेन लिए हैं तो मैं इसको अभी बताता हूँ आपको कुछ ज़रूरी चीज़ें, जैसे ये हमारे पास शो हो रहा है, तो ये हमारा वाईफाई शो हो रहा है। नेक्स्ट हमारा शो हो रहा है ये हमारा आइकॉन जो शो हो रहा है, ये पेन ड्राइव हमने लगाया है तो वो शो हो रहा है। अगर पेन ड्राइव हमने नहीं लगाया होता तो नहीं शो होता। दूसरा ऑप्शन हमारा शो हो रहा है, ये हमारा जो शो हो रहा है ये है hotspot, sorry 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 hotspot नहीं है, ये हमारा लैन का है। ये हमारा जो ऑप्शन है ये लैन का है। लैन लगा होता, अभी क्रॉस शो हो रहा है क्योंकि लैन बोर्ड में नहीं लगा है, लैन लगा होता तो वो शो होता। नेक्स्ट ऑप्शन हमारे पास है, ये है हॉटस्पॉट जो मोबाइल में होता है। अगर ये ऑन होता, ये भी क्रॉस है, ऑन होता तो अभी हमारे सराउंडिंग में हॉटस्पॉट होता, कोई भी अपने मोबाइल से कनेक्ट कर सकता था। तो ये वीडियो लगभग ख़त्म हो गया है। इतना में एक जो हमने वीडियो बनाया था इसके पहले वो था हमारा स्क्रीन शेयर का एक वीडियो था जिस पे काफ़ी कमेंट आया है, काफ़ी कॉल्स भी आया हमको। स्क्रीन शेयर में जो हमने बताया है कि आप कोई भी फाइल मोबाइल से बोर्ड को कितना कंट्रोल कर सकते हैं। लगभग मोबाइल से बोर्ड पूरा कंट्रोल होता है, आप फाइल भी शेयर कर सकते हैं, आप कैमरा एक्सेस कर पाएंगे, सब चीज़ कर पाएंगे। तो उस वीडियो में था कि सर आपने उसको कनेक्ट करके नहीं दिखाया, मोबाइल को बोर्ड से कनेक्ट करके नहीं दिखाया हमने, तो उसके लिए कॉल था। तो इस वीडियो के बाद हम नेक्स्ट वीडियो में वो चीज़ को शो करेंगे कि कैसे आप अपने मोबाइल को बोर्ड से पूरी तरह से कनेक्ट कर पाएंगे इस ऐप के थ्रू। हालांकि उसका वीडियो पहले भी आ चुका है कि आप कनेक्ट करने के बाद क्या-क्या कर सकते हैं, लेकिन कनेक्शन वाला वीडियो नहीं है, तो हम वो शो करेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में कि कैसे आप कनेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट ये है कि इस वीडियो में आपको जो भी समझ में आया हो, अगर आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि ये जो वीडियो है हमको लगता है कि लगभग सभी लोग को काम आने वाला है, जितने टीचर्स हैं। और इसमें कुछ कमी हो गया हो तो भी आप कमेंट करके बताएं कि इस पार्ट में आपने कुछ छोड़ दिया है, आप उसको फिर से वीडियो बना दीजिए, हम उसका शॉर्ट वीडियो या लॉन्ग वीडियो आपको बना करके दे देंगे। या नेक्स्ट कोई आपको टॉपिक मन में है digital board के रिगार्डिंग, ऑनलाइन क्लास सेटअप के रिगार्डिंग, हाइब्रिड क्लास के रिगार्डिंग, कैमरा से रिलेटेड फोर के कैमरा, पी टी जेड कैमरा, किसी प्रकार के सेटअप से रिगार्डिंग आपको कोई प्रकार का डाउट है, क्वेश्चन है मन में, जानकारी चाहिए, आप मुझे कॉल कर सकते हैं। नंबर नीचे हमेशा।